इस वीडियो के माध्यम से मैं कंप्लीट आपको पूरा प्रोसेस बताऊंगा कि किस प्रकार से आप उत्तर मैट्रिक स्कॉलरशिप का जो आवेदन है उसको फिल कर सकते हो। फ्रेंड्स, किस प्रकार से आप S S O I D में लॉगिन करके या रजिस्ट्रेशन करके और अपनी जो स्कॉलरशिप की प्रोफाइल है उसको क्रिएट कर सकते हो और किस प्रकार से जो आवेदन है उसको आप फिल कर सकते हो। स्टेप बाय स्टेप इस वीडियो के माध्यम से हम इसका पूरा प्रोसेस जानने वाले हैं। तो फ्रेंड्स, सबसे पहले आपको अपने मोबाइल फ़ोन के या अपने लैपटॉप या कंप्यूटर आप जिसमें भी फॉर्म भरे उसका क्रोम ब्राउज़र ओपन कर लेना है। आप कोई सा भी क्रोम ब्राउज़र ओपन कर सकते हो और बेस्ट रहेगा अगर आपके पास क्रोम ब्राउज़र है तो आप क्रोम ब्राउज़र में इसको ओपन कर लेना है। फ्रेंड्स, क्रोम ब्राउज़र ओपन करने के बाद में यहाँ पर आप सर्च करोगे S S O. S S O search करने के बाद में आपके सामने एस एस ओ की इस प्रकार से वेबसाइट आ जाएगी, तो आपको इस पर क्लिक कर लेना है। फ्रेंड्स, S S O I D का इस प्रकार से पेज आपके सामने ओपन हो जाएगा। अगर फ्रेंड्स आपने पहले से S S O I D बना रखी है तो आप यहाँ से पर सीधा लॉगिन पर क्लिक करोगे। और फ्रेंड्स, अगर आपने पहले S S O I D नहीं बना रखी और आप नई S S O I D बनाना चाहते हो, यहाँ रजिस्ट्रेशन पर क्लिक करना है। रजिस्ट्रेशन पर क्लिक करने के बाद में फ्रेंड्स आपको जन आधार कार्ड या आधार कार्ड से उसमें लॉगिन करना है। फ्रेंड्स, सबसे बेस्ट रहेगा अगर आप जन आधार से उस पर लॉगिन कर रहे हो तो आपको जो अपडेट की प्रॉब्लम आ रही है उससे आपको नहीं गुजरना पड़ेगा और आपका जो फॉर्म है वो सीधा सबमिट हो जाएगा। अगर फ्रेंड्स आप आधार से लॉगिन करते हो तो उसमें क्या आपको एस एस ओ भी उसमें अपडेट करना पड़ेगा। तो फ्रेंड्स, अगर आपकी जो S S O I D आप फर्स्ट बार लॉगिन कर रहे हो तो जन आधार से उसको लॉगिन करें। फ्रेंड्स, मेरा जो एस एस ओ अकाउंट है वो पहले से बना हुआ है, तो मैंने यहाँ अपनी लॉगिन I D और पासवर्ड डाले हैं। लॉगिन I D और पासवर्ड डालने के बाद में ये कैप्चर कोड यहाँ दिखाई देने को इसको इस पर फिल करके आपको लॉगिन कर लेना है। तो फ्रेंड्स, मैंने यहाँ कैप्चर कोड इसमें फिल कर लिया, उसके बाद में मैं लॉगिन पर क्लिक कर लेता हूँ। लॉगिन पर क्लिक करने के बाद में फ्रेंड्स आपके सामने जो एस एस ओ उसका एक डैशबोर्ड ओपन हो जाएगा। तो फ्रेंड्स, मेरे सामने इस प्रकार का डैशबोर्ड ओपन हो चुका है। तो फ्रेंड्स, यहाँ पर कई सारे ऐप्स शो हो रहे होंगे। अगर आपके यहाँ पर ऐप्स शो नहीं हो रहे होंगे तो यहाँ आप अदर ऐप्स पर भी जाकर उसको देख सकते हो। तो फ्रेंड्स, आपके सामने जो एस एस ओ का इस प्रकार से एक डैशबोर्ड ओपन हो जाएगा। उसके बाद में फ्रेंड्स आपको स्कॉलरशिप एस जे नाम से एक ऑप्शन इस पर सर्च कर लेना। अगर फ्रेंड्स आपको यह नहीं मिल रहा हो तो आप यहाँ पर क्विक सर्च पर जाकर एस जे ई सर्च करोगे तो आपके सामने ये आ जाएगा। तो फ्रेंड्स, मैं यहाँ एस जे पर सर्च करने पर मेरे सामने एस जे वाला यह ऑप्शन आ चुका है। तो फ्रेंड्स, आपको जो स्कॉलरशिप का फॉर्म भरना है उत्तर मैट्रिक वाला, वो आप स्कॉलरशिप एस जे वाला जो ऑप्शन है उस पर क्लिक करके भर पाओगे। तो आपको इस पर क्लिक कर लेना है। फ्रेंड्स, एस जे पर क्लिक करने के बाद में आपके सामने इस प्रकार का एक डैशबोर्ड ओपन हो जाएगा। तो फ्रेंड्स, यहाँ मैंने जो पहले स्कॉलरशिप उठाई थी उसका जो प्रोफाइल है वो यहाँ पर दिखाई दे रही है। तो तो आपको इधर लेफ्ट साइड में यहाँ पर स्टूडेंट स्कॉलरशिप का ऑप्शन दिखाई दे रहा होगा, तो आपको उस पर क्लिक कर लेना। उसके बाद में फ्रेंड्स आपको इस प्रकार से ऑप्शन देखने को मिल जाएंगे। तो फ्रेंड्स आपको यहाँ पर एक डैशबोर्ड का ऑप्शन शो हो रहा होगा, उसके बाद में व्यू एंड अपडेट प्रोफाइल का भी शो हो रहा होगा और यहाँ नीचे न्यू एप्लीकेशन का ऑप्शन शो हो रहा होगा। तो फ्रेंड्स सबसे पहले आपको क्या करना है कि यहाँ पर आपको अपनी प्रोफाइल क्रिएट करनी होगी। अब प्रोफाइल क्रिएट करने के लिए फ्रेंड्स आपको सबसे पहले क्या है, व्यू एंड अपडेट प्रोफाइल पे जाना होगा। तो फ्रेंड्स मैंने तो क्या प्रोफाइल पहले बना ली थी, तो मैं आपको सिर्फ दिखा सकता हूँ कि किस प्रकार से आप प्रोफाइल भरनी है और किस प्रकार से आपको उसमें क्या क्या सावधानी रखनी है। तो यहाँ पर हम व्यू एंड अपडेट प्रोफाइल पर क्लिक कर लेंगे। Friends view and update profile से आपका स्कॉलरशिप का फॉर्म नहीं भर पाओगे, यहाँ पर आप सिर्फ अपनी प्रोफाइल ही अपडेट पर कर पाओगे। तो मैंने इस पर क्लिक कर लिया। उसके बाद में आप यहाँ पर देख पा रहे हो कि जो मैंने इक्कीस बाईस वाली प्रोफाइल थी वो ऑलरेडी बना रखी थी और मेरी जो वार्षिक आय थी वो भी यहाँ पर शो हो रही। अगर फ्रेंड्स आप भी अपना स्कॉलरशिप का फॉर्म भर रहे हो और आपने अपनी प्रोफाइल अपडेट भी कर ली, लेकिन यहाँ आपकी वार्षिक आय वो जीरो इनकम शो हो रही, तो आपको जो जन आधार है उसमें अपडेट करना होगा। जन आधार में जाकर अपना जो फैमिली एडिटिंग वाला जो ऑप्शन है वहाँ पर अपनी जो फैमिली की इनकम है वो आपको शो करनी होगी, तभी जाकर आपको यहाँ पर अपनी इनकम देखने को मिलेगी। अगर फ्रेंड्स आपकी जीरो इनकम शो हो रही तो आप स्कॉलरशिप का आगे फॉर्म फिल नहीं कर पाओगे, आपके सामने इनकम वाला एरर आ जाएगा। तो मेरे यहाँ कंप्लीट है। तो उसके बाद में यहाँ दो ऑप्शन दिखाई दे रहे होंगे, एक तो आंख वाला और एक पेंसिल वाला। अगर फ्रेंड्स आपकी प्रोफाइल में किसी प्रकार कोई अपडेट करना हो तो आप पेंसिल वाले आइकन पर क्लिक करोगे। तो मैं यहाँ पेंसिल वाले आइकन पर क्लिक कर लेता हूँ। उसके बाद में थोड़ा सा प्रोसेस लेगा। तो फ्रेंड्स इस प्रकार से जो मेरी प्रोफाइल है वो ओपन हो चुकी है। तो फ्रेंड्स मैं यहाँ आपको अपनी पूरी प्रोफाइल दिखा देता हूँ कि मैंने प्रोफाइल में क्या क्या अपडेट किया था और कैसे प्रोफाइल फिल की थी। तो फ्रेंड्स यहाँ पर आपको विद्यार्थी की यूनिक आईडी है जो ऑटोमेटिकली इसमें आ जाएगी। ये शैक्षिक सत्र है जो आपको सेलेक्ट कर लेना या फिर ये भी ऑटोमेटिक इसमें आ जाएगा। और फ्रेंड्स मैंने जो अपनी प्रोफाइल थी वो बारह तारीख को अपडेट करी थी, तो यहाँ उसकी डेट शो हो जाएगी। उसके बाद में यहाँ नीचे S S O I D show हो जाएगी, जिससे भी S S O I D से आप फॉर्म भरे। उसके बाद में फ्रेंड्स आपको एक फ़ोटो भी इसमें अपलोड करना होगा, क्योंकि मैंने तो अपनी प्रोफाइल पहले अपडेट कर दी थी, तो वो आपको मैं शो कर रहा हूँ ओनली। तो आपको एक फ़ोटो अपलोड करना होगा।
फ्रेंड्स कुछ डिटेल ऐसी है जो सीधी अपने जन आधार से अपडेट हो जाती है।
और कुछ डिटेल है वो आपको यहाँ पर फिल करने हैं। तो फ्रेंड्स प्रोफाइल से रिलेटेड में कुछ मुख्य मुख्य बातें मैं आपको बता देता हूँ कि आपको कहाँ कहाँ पर आपको ध्यान रखना है। फ्रेंड्स आपको सबसे ज़्यादा ध्यान तो ये तो यहाँ पर देना कि आपकी यहाँ वार्षिक आय है वो आपकी शो होनी चाहिए। उसके बाद में फ्रेंड्स आपको यहाँ पर नीचे एक ऑप्शन देखने को मिल जाएगा, मैं आपको बता देता हूँ कि आपका जो खाता है वो जनधन प्रकार का है या नहीं। अगर फ्रेंड्स आप यहाँ यस पर क्लिक करते हो तो आपकी जो स्कॉलरशिप है वो नहीं आएगी, क्योंकि इसमें प्रोफाइल अपडेट करते समय यहाँ ऊपर ऊपर एक मैसेज होता है कि अगर आपका खाता जनधन प्रकार का है तो आप स्कॉलरशिप उस पर नहीं उठा सकते। फ्रेंड्स स्कॉलरशिप के लिए जो आपका खाता है वो जनधन प्रकार का नहीं होना चाहिए, उसमें आपको स्कॉलरशिप मान्य नहीं की जाएगी। अगर फ्रेंड्स आपके पास जनधन खाता है तो आप उसको इसमें नहीं लगा सकते, आपको दूसरा नया खाता खुलवाना पड़ेगा। उसके बाद में फ्रेंड्स यहाँ पर पैन कार्ड अपडेट करने का ऑप्शन अनिवार्य कर दिया गया है।
उसके बाद में फ्रेंड्स यहाँ आपको यहाँ पर कुछ डॉक्यूमेंट्स अपलोड करने होंगे, तो मैंने सारे डॉक्यूमेंट्स अपलोड कर दिए थे। मूल निवास प्रमाण पत्र में मेरे कुछ एरर आ रहा था, यहाँ पर लाल ऑप्शन शो हो रहा है, तो उसको मैंने वापस अपडेट कर दिया था, कुछ टाइम बाद में वो हो जाएगा। उसके बाद में फ्रेंड्स इस प्रकार से आप अपनी प्रोफाइल क्रिएट कर सकते हो। प्रोफाइल क्रिएट करने के बाद में फ्रेंड्स आपको वापस स्टूडेंट्स स्कॉलरशिप वाले ऑप्शन पे आ जाना है। यहाँ पर आने के बाद में फ्रेंड्स आपको नीचे नीचे एक न्यू एप्लीकेशन नाम से एक ऑप्शन शो हो रहा होगा, तो आपको उस पर क्लिक करना है। फ्रेंड्स न्यू एप्लीकेशन पर ओपन करने के बाद में इस प्रकार का पेज अपने सामने ओपन हो जाएगा। यहाँ पर क्या है, अपने को आधार कार्ड को अपने को वेरिफिकेशन करना होगा। अगर फ्रेंड्स आपके पास बायोमेट्रिक है तो आप फिंगरप्रिंट से वेरिफिकेशन कर सकते हो। अगर फ्रेंड्स आपके पास बायोमेट्रिक नहीं है और आप मोबाइल से भर रहे हो, अपने घर पर भर रहे हो, तो आपको ओ टी पी से वेरिफिकेशन कर लेना। उसके लिए आपको ओ टी पी पर क्लिक करना है। ओ टी पी पर क्लिक करने के बाद में फ्रेंड्स यहाँ राइट क्लिक कर लेना। उसके बाद में आपको यहाँ ओ टी पी भेजे पर क्लिक करना है। ओ टी पी भेजे पर क्लिक करने के बाद में फ्रेंड्स आपके सामने एक ओ टी पी भेजा जाएगा, जो आपको यहाँ पर डाल के इसको वेरिफिकेशन कर लेना है। तो फ्रेंड्स मैंने यहाँ ओ टी पी भेज दिया है। जैसे मेरे फ़ोन में ओ टी पी आएगा मैं इसमें डालकर वेरिफिकेशन कर लेता हूँ। तो थोड़ा वेट करेंगे, जैसे ओ टी पी आ जाएगा तो इसमें फिल कर लेंगे। तो फ्रेंड्स ओ टी पी थी वो मैंने यहाँ पर डाले। उसके बाद में ओ टी पी मारने पर क्लिक करना है। ओ टी पी मारने पर क्लिक करने के बाद में फ्रेंड्स आपका जो आधार वेरिफिकेशन था वो कंप्लीट हो जाएगा। और आधार वेरिफिकेशन होने के बाद में जो आपके स्कॉलरशिप वाला पोर्टल वो ओपन हो जाएगा। तो फ्रेंड्स यहाँ पर दो ऑप्शन आपको शो हो रहे होंगे। एक ऑप्शन तो आपको उत्तर मैट्रिक स्कॉलरशिप का दिखाई दे रहा होगा और एक ऑप्शन आपको उच्च शिक्षा छात्रवृत्ति योजना का दिखाई दे रहा होगा। तो फ्रेंड्स अगर आप उत्तर मैट्रिक छात्रवृत्ति का आवेदन करना चाहते हो तो आपको फर्स्ट वाले ऑप्शन पर राइट क्लिक कर लेना। इस पर क्लिक करने के बाद में फ्रेंड्स आपके सामने इस प्रकार नीचे ऑप्शन शो होंगे, तो आपको इसको ध्यान से रीड कर लेना है। यहाँ पर आपको कुछ नॉर्मल डिटेल दिखाई देगी, तो उसको आपको रीड कर लेना। उसके बाद में आपको यहाँ नीचे नेक्स्ट वाला ऑप्शन शो हो रहा होगा, तो उस पर क्लिक कर लेना है। इस पर क्लिक करने के बाद में फ्रेंड्स ये थोड़ा आपसे प्रोसेस लगा। प्रोसेस लेने के बाद में आपके सामने इस प्रकार का ऑप्शन शो होगा। यहाँ पर फ्रेंड्स इस ऑप्शन में आ रहा है कि your profile is linked with account number. इसमें बताया जा रहा है कि क्या आप का जो अकाउंट नंबर है ये रखना चाहते हो या उसको चेंज करना चाहते हो। और फ्रेंड्स मेरा जो अकाउंट था मैंने चेक कर लिया था, ये अकाउंट नंबर मेरे कंप्लीट है, तो मैं इसको यस पर क्लिक कर लूँगा। फ्रेंड्स आपको यहाँ पर अपने जो अकाउंट नंबर है उसको एक बार अच्छे से चेक कर लेना, अपनी डायरी से मिला लेना है। उसके बाद में यस पर क्लिक करना है। फ्रेंड्स यस पर क्लिक करने के बाद में आपको इस छात्रवृत्ति का जो पेज है ओपन हो जाएगा। तो फर्स्ट में आपको छात्रवृत्ति का नाम शो हो रहा होगा, मेरी जो छात्रवृत्ति अनुसूचित जनजाति उत्तर मैट्रिक छात्रवृत्ति योजना। उसके बाद में आपको विद्यालय की जानकारी नीचे शो हो रही है। फ्रेंड्स यहाँ पर एक मैसेज हो रहा है कि जो आपके डॉक्यूमेंट्स है उनकी जो साइज है वो पाँच सौ बारह के बी से कम होनी चाहिए। और उसके जो फॉर्मेट है वो फ्रेंड्स आप अगर जे पी जी फॉर्मेट में भी अपलोड करना चाहते हो तो उसमें भी हो जाएंगे, अगर आपने पी डी एफ बना रखी है तो वो भी हो जाएंगे। और डॉक्यूमेंट्स है जो वो ओरिजिनल आपको यहाँ पर अपलोड करने हैं। अगर आप फोटो कॉपी को अपलोड कर देते हो उसमें आपको ऑब्जेक्शन आ जाएगा, इसलिए फ्रेंड्स अगर आपके पास में ओरिजिनल डॉक्यूमेंट्स है वही अपलोड करना है और उनके साइज है वो आपको पाँच सौ के बी से कम रखनी है। उसके बाद फ्रेंड्स यहाँ आपको नीचे अकेडमिक ईयर यानी शैक्षिक सत्र दिखाई दे रहा होगा, ये ऑटोमेटिकली आ जाएगा क्योंकि आप दो हज़ार इक्कीस बाईस की स्कॉलरशिप भर रहे हो तो ये ऑटोमेटिकली आ जाएगा। उसके बाद फ्रेंड्स आपको यहाँ पर अपना इंस्टीट्यूट सेलेक्ट करना है। अब फ्रेंड्स अगर आप कॉलेज की पढ़ाई कर रहे हो या फिर किसी डिग्री डिप्लोमा कर रहे हो तो उसके हिसाब से आपको सेलेक्ट कर लेना है। तो फ्रेंड्स मैं यहाँ B S T C first year के लिए स्कॉलरशिप का फॉर्म भर रहा हूँ तो यहाँ पर मैं इसको सेलेक्ट करूँगा। उसके बाद में फ्रेंड्स यहाँ पर आपसे विश्वविद्यालय का नाम पूछा जाएगा, तो आपके हिसाब से आप जो भी डिग्री डिप्लोमा कर रहे हो उसको आपको यहाँ पर सिलेक्ट कर लेना है। अगर आप एस टी सी कर रहे हो या फिर बी एड ये कर रहे हो तो आपको ये वाला ऑप्शन सेलेक्ट करना है। उसके बाद में फ्रेंड्स आपको यहाँ पर अपना डिस्ट्रिक्ट सेलेक्ट कर लेना, जिस भी डिस्ट्रिक्ट से आप कोई भी डिग्री या डिप्लोमा कर रहे हो। तो मैं यहाँ कोटा से कर रहा हूँ तो यहाँ पर इसमें ये डाले। तो उसके बाद में आपको यहाँ पर अपना विद्यालय सेलेक्ट कर लेना है, जिस भी विद्यालय में आप पढ़ रहे हो। उसके बाद में आपको यहाँ पर अपना कोर्स सेलेक्ट कर लेना है। उसके बाद फिर आप जिस भी ईयर में हो वो आपको सेलेक्ट करना है। अगर आप फर्स्ट ईयर में तो एक सेलेक्ट करेंगे, अगर आप सेकंड ईयर में हो तो दो सेलेक्ट करना है। उसके बाद में यहाँ पर आपसे प्रवेश की तिथि पूछी जाएगी। फ्रेंड्स प्रवेश की तिथि आपको जो अलॉटमेंट लेटर मिला उसमें अंकित होगी तो वो आपको यहाँ पर फिल कर लेना है। प्रवेश की तिथि फिल करने के बाद में फ्रेंड्स यहाँ पर आपसे पूछा जाएगा कि अंतिम परीक्षा उत्तीर्ण। फ्रेंड्स यहाँ पर ध्यान देने की बात यह है कि अगर आप फर्स्ट ईयर में हो तो आपको ट्वेल्थ की मार्कशीट या आपने ग्रेजुएशन कर रखा है तो उसकी लास्ट ईयर की जो मार्कशीट है वो यहाँ पर आपको लगाने। और अगर फ्रेंड्स आप सेकेंड ईयर में और अभी तक आपको आपका रिजल्ट नहीं आया तो आपको फर्स्ट ईयर का रोल नंबर लगा के और जो अपने लास्ट ईयर की मार्कशीट है ट्वेल्थ या ग्रेजुएशन वो वाले अपलोड कर लेना। अपनी क्वालिफिकेशन के अनुसार आपको यहाँ पर सिलेक्ट कर लेना है। तो मैं यहाँ अदर सेलेक्ट करूँगा। उसके बाद फ्रेंड्स मैंने ग्रेजुएशन कर रखी है तो मैं यहाँ पर वो फिल कर दूंगा। ग्रेजुएशन फिल करने के बाद फ्रेंड्स यहाँ पर ग्रेजुएशन या आपने जो लास्ट ईयर में जो भी डिग्री डिप्लोमा कर रखा है उसका आपको रोल नंबर यहाँ पर फिल कर लेना है। तो मैं यहाँ ग्रेजुएशन के जो रोल नंबर है वो यहाँ पर फिल कर लेता हूँ। उसके बाद में फ्रेंड्स ये थोड़ा सा प्रोसेस लेगा। प्रोसेस लेने के बाद फ्रेंड्स यहाँ पर आप परसेंटेज पूछी जाएगी तो यहाँ पर परसेंटेज आपको फिल कर लेना है। उसके बाद में आपको यहाँ पर लास्ट ईयर की जो मार्कशीट है वो अपलोड करनी है। तो फ्रेंड्स मैं यहाँ पर फाइनल ईयर की मार्कशीट अपलोड कर लेता हूँ। आपको अपनी फाइल में से सेलेक्ट करके यहाँ पर अपलोड कर लेने।
तो फ्रेंड्स मैंने अपने जो मार्कशीट है वो यहाँ पर अपलोड कर लिया। उसके बाद में फ्रेंड्स आपको यहाँ पर गैप सर्टिफिकेट के बारे में पूछा जाएगा। अगर आपने बीच में गैप लिया है तो यस पर सेलेक्ट करना, अगर नहीं लिया है तो नो पर सेलेक्ट कर लेना। अगर फ्रेंड्स आप यस पर सेलेक्ट करते हो तो आपको गैप सर्टिफिकेट यहाँ अपलोड करना होगा। तो फ्रेंड्स हमारे इस प्रकार का कोई गैप नहीं था तो हम यहाँ नो सेलेक्ट करेंगे। उसके बाद में यहाँ पूछा जाएगा कि आप छात्रावासी हैं। अगर फ्रेंड्स आप किसी छात्रावास में रह रहे हो तो आपको यस सेलेक्ट करना है, अन्यथा नो पर सेलेक्ट करना है। उसके बाद में फ्रेंड्स यहाँ पर आपको शुल्क का विवरण देना होगा। आप जिस भी विद्यालय में पढ़ रहे हो आपकी जितनी फीस लगी है, आपके जितने का टोकन कटा है वो आपको यहाँ पर फिल कर लेने। फ्रेंड्स अगर आप बी एस टी सी या बीएड कर रहे हो तो आपका जो चालान नंबर होगा उनको जोड़कर यहाँ पर फिल कर लेना। तो फ्रेंड्स आपको अपनी फीस के हिसाब से यहाँ पर आप सेलेक्ट कर लेना और जो अपनी फीस की रसीद है वो यहाँ पर अपलोड कर लेना। मैं अपनी फीस यहाँ पर सेलेक्ट करके और फीस की रसीद यहाँ अपलोड कर लेता हूँ। तो फ्रेंड्स मेरी जो फीस थी वो सोलह हज़ार पाँच सौ पचपन थी, तो मैंने यहाँ फिल कर लिया। उसके बाद में यहाँ पर फीस की रसीद भी अपलोड करनी है, तो मैं यहाँ से अपनी फीस की रसीद है वो सिलेक्ट करके यहाँ पर अपलोड कर लेता हूँ। तो फ्रेंड्स मेरी जो फीस की रसीद है वो ये रही, तो मैं इस पर सेलेक्ट तो मैंने इस पर अपलोड कर लिया है। उसके बाद फ्रेंड्स आपको यहाँ पर नीचे कुछ टर्म्स एंड कंडीशन है तो वो आपको अच्छे से रीड कर लेने है। उसके बाद में यहाँ पर राइट क्लिक कर लेना। उसके बाद फ्रेंड्स आपको सबमिट पर क्लिक करना है। फ्रेंड्स सबमिट पर क्लिक करने के बाद में आपको अपनी जो स्कॉलरशिप का प्रीव्यू है वो इस प्रकार से देखने को मिल जाएगा, तो आपको एक बार अच्छे से चेक कर लेना है। फ्रेंड्स इस पर आपको नीचे शो हो जाएगा कि आपका जो फॉर्म है वो वहाँ से भेज दिया गया है और जो इंस्टीट्यूट है वहाँ पर पेंडिंग में शो हो जाएगा। तो इस प्रकार से फ्रेंड आप अपना जो स्कॉलरशिप का फॉर्म है वो भर सकते हो। उसके बाद में फ्रेंड्स आपको अपना जो स्कॉलरशिप का फॉर्म है वो यहाँ से आपको प्रिंट कर लेना है और अपना जो फ़ोन या लैपटॉप है उसमें सेव कर लेना है। तो प्रिंटर के लिए इस प्रकार से पेज ओपन हो जाएगा। यहाँ पर आपको प्रिंट पर क्लिक कर लेना है। प्रिंटर पर क्लिक करने के बाद फ्रेंड्स इसको एक नाम दे देना है और उसको अपने लैपटॉप या मोबाइल में सेव कर लेना है। तो इस प्रकार से फ्रेंड्स आप अपना जो स्कॉलरशिप का फॉर्म है वो फिल कर सकते हो। अगर फ्रेंड्स आपको स्कॉलरशिप से रिलेटेड किसी प्रकार की कोई समस्या आ रही हो तो आप हमें कमेंट पर बता सकते हो, या फिर फ्रेंड्स आपको जन आधार में अपडेट की वजह से कोई प्रॉब्लम आ रही हो, या फिर आपका जो जाति प्रमाण पत्र या मूल निवास प्रमाण पत्र अभी तक अपडेट नहीं हुआ, या उस प्रकार की किसी भी प्रकार की कोई समस्या आ रही हो तो आप हमें कमेंट पर बता सकते हो। फ्रेंड्स अगर अभी तक आपने जाति प्रमाण पत्र और मूल निवास प्रमाण पत्र अपडेट नहीं करवाए हैं तो उनको अपडेट करवा लेना। जब तक आप उनको अपडेट नहीं करवाओगे तब तक आप स्कॉलरशिप का फॉर्म है वो नहीं भर पाओगे। और फ्रेंड्स कुछ स्टूडेंट्स के मन में यह भी डाउट चल रहा है कि उन्होंने जो अपने जन आधार कार्ड में डॉक्यूमेंट्स अपडेट किए वो अभी तक अपलोड नहीं हुए या अपडेट नहीं हुए। तो फ्रेंड्स उनकी जानकारी के लिए मैं उनको बता दूं कि मैंने जो अपने डॉक्यूमेंट्स अपने जन आधार में अपडेट किए थे उनको अपडेट होने में सात से आठ दिन का समय लगा था। उसके बाद में मैं अपना स्कॉलरशिप का फॉर्म भर पाया हूँ। अगर फ्रेंड्स आपने भी अपने डॉक्यूमेंट्स अपडेट किए एक या दो दिन ही हुए तो आपको थोड़ा वेट करना है, परेशान नहीं होना है, आपका जो जन आधार है वो अपडेट हो जाएगा। और अगर आपने जो पुराने डॉक्यूमेंट्स अपलोड किए हैं तो उनसे आपका जन आधार अपडेट नहीं होगा। इसलिए आपसे रिक्वेस्ट है अगर आपने डॉक्यूमेंट्स नहीं बनवाए हैं तो उनको अपडेट करवा के या फिर नए बनवा के सबमिट करने हैं।
और रही स्कॉलरशिप की लास्ट डेट बढ़ने की बात, तो फ्रेंड्स हमेशा भी इसकी लास्ट डेट है वो बढ़ाई गई है, तो इस बार भी पूरी संभावना है कि इसकी लास्ट डेट बढ़ेगी। लेकिन फ्रेंड्स आपको लास्ट डेट का इंतजार नहीं करना है और अपने डॉक्यूमेंट जल्दी से कंप्लीट करवा के आपको स्कॉलरशिप का फॉर्म सबमिट करना होगा। तो फ्रेंड्स I hope जानकारी आपको पसंद आई होगी। अगर जानकारी आपको पसंद आई हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर बेल आइकन को ऑल पर सेट कर लेना। फ्रेंड्स स्कॉलरशिप से रिलेटेड किसी भी प्रकार की कोई समस्या हो तो आप हमें कमेंट पर बता सकते हो। तो फ्रेंड्स मिलता हूँ नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए टेक केयर, बाय बाय।